चींटी एक खूनी युद्ध शुरू करने की तैयारी कर रही है। शीर्ष गुप्त रासायनिक हथियार विकसित करने के बाद वे एक पूर्ण नरसंहार का मंचन करेंगे। लेकिन अस्तित्व के लिए संघर्ष एक ऐसा युद्ध है जो हमेशा चलता रहता है। और अंत में मृत्यु उन सभी को ले जाएगी। प्रकृति से बाहर एक दुर्गम इलाके में पिकनिक मनाने के लिए एक बेजोड़ शादीशुदा जोड़ा आता है। वे शांति से ताजी हवा और फलों का आनंद ले रहे हैं। अचानक महिला को होश आता है कि वह जन्म देने वाली है। उसका पति जल्दी से अपना सामान पकड़ लेता है और उसके साथ कार तक जाता है। वे जल्दी में कंबल और खाना उठाना भूल जाते हैं। इस बीच बल के कीड़े अपना जीवन जीते रहते हैं। तीन छोटी भिंडी पत्तियों में से एक के नीचे आती हैं और तुरंत जमीन पर गिर जाती हैं। उनके माता पिता बच्चों के पास उड़ते हैं। वे बच्चों को अपने पंख फैलाना और हवा में ले जाना सिखाते हैं। सबसे पहले भिंडी उड़ने में खराब होती है। उनमें से एक चट्टानों पर गिर जाता है, पैर ऊपर। लेकिन जल्द ही बच्चा अपने माता पिता के बाद दोहराना शुरू कर देता है और बेहतर और बेहतर तरीके से समझता है कि कैसे उड़ना है। परिवार घास और नदी पर उड़ता है। अचानक छोटी भिंडी में से एक झाड़ियों में बेकाबू हंसी सुनती है और अपने परिवार से दूर चली जाती है। उसकी जिज्ञासा उसे आगे और आगे जंगल में उड़ने के लिए प्रेरित करती है। एक छोटी सी मक्खी का पीछा करना जो उल्लासपूर्वक हंसती रहती है। मक्खी एक मोहर पर बैठती है और एक लेडीबग उसके बगल में उतरती है और परिचित होना चाहती है। तुरंत बड़ी मक्खियां उनके पास उड़ जाती हैं। वे भिंडी को घेर लेते हैं और खतरनाक रूप से भनभनाते हैं। भयभीत लेडीबग कूदता है और अपने हमलावरों से बचने की कोशिश करता है, लेकिन मक्खियां शिकार का पीछा करने में अथक हैं। भिंडी ताकत की गणना नहीं करती है, एक चट्टान से टकराती है और एक दरार में गिर जाती है। एक पंख गिर गया। मक्खियां उसके ऊपर कुछ देर तक चक्कर लगाती रही, लेकिन जल्द ही उड़ गईं। भिंडी अपने होश में आती है और उड़ने की कोशिश करती है, लेकिन सिर्फ एक पंख से ऐसा करना लगभग असंभव है। शाम हो जाती है और बारिश शुरू हो जाती है। भिंडी दरार से बाहर निकलती है और मदद के लिए पुकारती है, लेकिन कोई नहीं आता है। अकेला कीड़ा खुले में भटकता है, बारिश से आश्रय की तलाश में। यह लोगों द्वारा छोड़े गए चीनी के डिब्बे में छिप जाता है, जहां यह रात बिताता है। सुबह में भिंडी एक तेज भिनभिनाहट के साथ जागती है। यह बॉक्स के बाहर दिखता है और अनगिनत कैटरपिलर, बीटल्स और बग को अपने घरों में मानव भोजन बिखेरते हुए देखता है। और मक्खियां चिप्स लेती हैं, खटमल कुकीज और माचिस की डिब्बी साझा करते हैं। लेकिन जल्द ही उन्होंने मैचों को छोड़ दिया और अन्य दावतों के लिए दौड़ पड़े। पास में ही काली चींटियों का एक समूह गुजरता है। उनका नेता चीनी की गंध सूंघता है और डिब्बे की ओर दौड़ता है। इसे देखकर भिंडी बॉक्स के अंदर चढ़ जाती है। चींटी लेडीबग को नोटिस नहीं करती है। वह चीनी को सूंघता है और उसका स्वाद लेता है। एक काटने से वह पूर्ण परमानंद में चला जाता है। वह खुशी से थूकता है। चींटी अपने साथियों को सब कुछ छोड़ने और बॉक्स की ओर भागने का संकेत देती है।
दूसरा और बस यही करो। वे संदूक के नीचे इकट्ठा होते हैं, उसे उठाते हैं और उसे अपनी चोटी की ओर ले जाते हैं। इसलिए भिंडी लंबी यात्रा पर निकल जाती है। जल्द ही चींटी बॉक्स को झुका देती है और चीनी के टुकड़े भिंडी पर गिर जाते हैं। वह पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन जब चींटियाँ बॉक्स को चट्टान से फेंकती हैं तो भिंडी गिर जाती है और उसे ज़्यादा गर्मी नहीं लगती। चींटियाँ बिखरी हुई चीनी को इकट्ठा करती हैं और पीड़ित की मदद करने की कोशिश करती हैं। इस समय एक छिपकली कीड़े को नोटिस करती है। यह एक चट्टान के पीछे चढ़ जाता है और एक हिंसक लड़ाई को रोने देता है। चींटियाँ चीनी और आतंक के टुकड़ों के पीछे छिप जाती हैं और कांपती हैं। छिपकली चींटियों के नेता के करीब पहुँच जाती है और उसे खाने की तैयारी करती है। लेकिन भिंडी अपने होश में आती है, जल्दी से बॉक्स में चढ़ जाती है और अंदर से शोर करती है, लिजिया को बेहद डराती है। शिकारी भाग जाता है और चट्टानों के बीच छिप जाता है। खतरा टल गया है और चींटियाँ डिब्बे के चारों ओर इकट्ठी हो जाती हैं और अपने उद्धारकर्ता से बात करती हैं। भिंडी बताती है कि वह उड़ नहीं सकती। फिर चींटियाँ उसे अपने साथ अपने एंथिल पर जाने की पेशकश करती हैं। भिंडी चींटियों के नेता के साथ बॉक्स के ऊपर बैठती है, जो उसके जीवन का कर्जदार है। एक बार एक ऊँची चट्टान पर चींटियों का नेता चींटी कॉलोनी को एक संकेत भेजता है, ताकि वे अपने कीमती माल के साथ उनका इंतजार कर सकें। जल्द ही कंपनी को आक्रामक लाल चींटियों के एक गिरोह द्वारा देखा जाता है। मौसम के अपराधियों की नज़र से उन्होंने काली चींटियों का रास्ता रोक दिया और चीनी के डिब्बे को मीठी मीठी निगाहों से देखा। काली चींटियों का नेता अपने साथी चींटियों को रुकने के लिए कहता है। वह डिब्बे से एक चीनी का क्यूब लेता है और उसे लाल चींटियों को भेंट करता है। वह फिर जल्दी से भाग जाता है और अपनी टीम को बॉक्स को दूर ले जाने का आदेश देता है। लाल चींटियाँ इस बात से नाराज हैं कि उन्हें वह सारी चीनी नहीं मिली जो उन्होंने अपने माल के साथ काली चींटियों का पीछा किया था। काली चींटियाँ उस समय ध्यान देती हैं जब वे एक खड़ी ढलान पर पहुँचती हैं। वे बॉक्स पर चढ़ते हैं, रॉकेट करते हैं और उसे नीचे धकेलते हैं। बॉक्स जल्दी से ढलान से नीचे उतरता है। लाल चींटियाँ तुरंत एक त्यागा हुआ सोडा कैन ढूंढ लेती हैं। वे अंदर चढ़ते हैं और कैन को ढलान, काली चींटियों के डिब्बे और लाल रंग के कैन को नीचे धकेलते हैं और जल्द ही पहाड़ी नदी में गिर जाते हैं और नीचे की ओर चले जाते हैं। रैपिड्स और बाधाओं के बावजूद लाल चींटियाँ अपना पीछा करने में अथक हैं। एक जोरदार धक्का के कारण भिंडी बॉक्स से बाहर पानी में गिर जाती है। यहाँ एक पाइक ने देखा और उसका पीछा करना शुरू कर दिया। भिंडी तेजी से नीचे की ओर ले गई। पाइक कुछ चट्टानों में दौड़ता है लेकिन अपने शिकार के पीछे तैरता रहता है। काली चींटियाँ अपने नए दोस्त को बचाने का फैसला करती हैं। वे एक दूसरे की पूरी और पूर्व श्रृंखला को पकड़ लेते हैं। इस तरह वे पानी में डूब जाते हैं और एक भिंडी को पुनः प्राप्त करते हैं। अब उन्हें अपने रास्ते में एक विशाल जलप्रपात दिखाई देता है। कीड़े जल्दी से बॉक्स के अंदर चढ़ जाते हैं और बड़ी ऊंचाई से एक पाइक और लाल चींटियों का एक जार उनके पीछे उड़ते हैं। पाइक और जार तल पर फंस जाते हैं, लेकिन लाल चींटियाँ ऊपर तैरने में कामयाब रहीं। काली चींटियाँ और एक भिंडी बॉक्स से बचे हुए चीनी के टुकड़े निकालती है और एंथिल की ओर बढ़ती रहती है।
जैसे जैसे वे चलना जारी रखते हैं, भिंडी यहाँ एक परिचित भिनभिनाहट की आवाज़ है। वह पास में अपनी तरह के एक झुंड को देखती है। बुबरला उनके पास उड़ने की कोशिश करता है, लेकिन एक पंख ने उसे हवा में रहने से रोक दिया। परेशान होकर वह चींटियों के पीछे भागी। अगले दिन लाल चींटियाँ काली चींटियों को पकड़ लेती हैं। वे सड़क पार कर जाती हैं। काली चींटियाँ मौके का फायदा उठाती हैं और एक कार के आने के बावजूद रुकती नहीं हैं। लाल चींटियों के नेता ने तुरंत पीछा करना शुरू कर दिया, परंतु उसके साथी और वहीं रहे जहां वे कांपते और तितर बितर होते हैं। कार से हुई मुठभेड़ में काली चींटियां बाल बाल बच गईं। जल्द ही वे इसे सफलतापूर्वक अपने एंथिल तक बना लेते हैं। भिंडी भी अंदर चली जाती है। यहाँ हर कोई व्यस्त है, हर मजदूर अपनी फसल रानी के पास लाता है। अगर वह संतुष्ट होती है तो उसे एक अंडा मिलता है। जैसे ही उसका गर्भाशय चीनी का स्वाद चखता है, वह परमानंद में चला जाता है और तुरंत अंडे का लेजर गुच्छा। इस बीच लाल चींटियों का नेता काली चींटियों के एंथिल के स्थान का पता लगाने में सफल हो जाता है। वह क्रोधित हो जाता है और अपनी रानी को बताने के लिए दौड़ पड़ता है। वह लाल चींटियों को तुरंत हमले की तैयारी करने का आदेश देती है। लाल चींटियों की एक पूरी भीड़ काली चींटी कॉलोनी में हथियार, गोलियां, पत्थर और गुलेल लेकर आती है और बग स्प्रे भी। नाइट फॉल्स काली चींटी कॉलोनी अभी शांत है। भिंडी सहित हर कोई सो रहा है। वह एक घास के मैदान के ऊपर से उड़ते हुए भिंडी के परिवार के बारे में सपने देखती है। भिंडी अपने परिवार की लालसा से जागती है और एंथिल की चोटी पर चली जाती है। यहाँ उसे पता चलता है कि उसका दूसरा पंख वापस बढ़ने लगा है। इसका मतलब है कि भिंडी जल्द ही फिर से उड़ने में सक्षम होगी। उसके दिल में खुशी भर जाती है। काली चींटियां सुबह सुबह बढ़ती भनभनाहट से जाग जाती हैं। यह लाल चींटियों की एक अनगिनत सेना है जो अपने एंथिल के पास आ रही है। वे पहले से ही अपने गुलेल में गोला बारूद लोड कर रहे हैं। एंथिल की निर्मम गोलाबारी शुरू होती है। काली चींटियां दुश्मन पर रुई के फाहे, गोलियां और नमक गिराकर अपना बचाव करने की कोशिश करती हैं, लेकिन लाल चींटियों के बम ज्यादा गंभीर नुकसान करते हैं। फिर काली चींटियों की रानी नेता और एक भिंडी को चींटी वैज्ञानिक के पास भेजती है। समस्या का पता चलने पर वह अपने खजाने को खोदता है और अपने दोस्तों को माचिस और एक पटाखा देता है। काली चींटियां पटाखों को एंथिल की छत पर रख देती हैं, लेकिन दुश्मन सो नहीं रहा है और पहले से ही एंथिल के प्रवेश द्वार पर तूफान की तैयारी कर रहा है। काली चींटियों का नेता माचिस की डिब्बी खोलता है और अंदर केवल एक माचिस पाता है। वह बॉक्स पर प्रशिक्षकों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करता है और माचिस जलाता है। तनाव उसे भेंगा बनाता है और एंटीना को मोड़ता नहीं है। कमांडर पटाखा जलाता है और घुमाता है और युद्ध के मैदान में गिर जाता है, जिससे विस्फोट के साथ कई लाल चींटियां मर जाती हैं। लेकिन सिंगल मैच तुरंत निकल जाता है और शत्रु दुगनी तीव्रता से आक्रमण करता है। तब भिंडी को याद आता है कि इससे पहले कि वह चींटियों से मिली, उसने मनुष्यों द्वारा भुलाए गए माचिस की डिब्बी देखी। वह तुरंत चींटियों को इसके बारे में बताती है और माचिस लेने के लिए नीचे उड़ने का वादा करती है।
लेकिन उसे अपनी उड़ान शुरू करने के लिए मदद की ज़रूरत है। उसके दोस्त उसके लिए एक कागज़ का हवाई जहाज़ बनाते हैं। लेकिन जल्द ही भिंडी अपने आप उड़ने लगती है। काली चींटियाँ उसकी शीघ्र वापसी के लिए बहुत आशान्वित हैं। भिंडी सही जगह पर जल्दी और बिना किसी कठिनाई के उड़ जाती है क्योंकि उसका दूसरा वज़न लगभग पूरी तरह से विकसित हो चुका होता है। वह माचिस की तीली को उठाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी वह एक मकड़ी को रेंगते हुए देखती है। वह आसानी से बक्सा उठाता है और उसे अपनी खोह में ले जाता है। भिंडी उसके ठीक पीछे चलती है। मकड़ी शाम तक घर वापस आ जाती है। वह एक परित्यक्त खिलौना महल में रहता है। भिंडी मकड़ी के घर में घुस जाती है। पता चलता है कि उसे अपना जाल बांधने के लिए माचिस चाहिए। लेकिन भिंडी के पास कुछ भी करने का समय नहीं है क्योंकि वह तुरंत एक टोड द्वारा पकड़ ली जाती है और खिड़की के पीछे से देख रही है। भिंडी अपने सभी पंजों के साथ उछलती है और खिड़की के सिले को पकड़ लेती है, लेकिन टॉड खींचना जारी रखता है। इस प्रकार टॉड अपने आप खिलौना महल को गिरा देता है और मर जाता है। लेडीबग बेहोश हो जाती है और फिर से कल्पना करती है कि वह अपने परिवार के साथ घास के मैदानों पर उड़ रही है। वह जल्द ही होश में आ जाती है और मकड़ी की झोपड़ी मकड़ी ताज से छुटकारा पाने के लिए आभारी भिंडी को खिलाती है। माचिस की तीली को बढ़ाने के लिए भिंडी माचिस को पकड़ती है और अपने दोस्तों की मदद करने के लिए उड़ जाती है। रास्ते में वह मक्खियों की पागल हँसी सुनती है और मक्खियों को दूसरी भिंडी को ताना मारती हुई देखती है। फिर वह माचिस छोड़ देती है और उपद्रवियों से निपटने के लिए दौड़ पड़ती है। भिंडी अपनी ओर ध्यान भटकाती है और हाईवे की ओर दौड़ पड़ती है। एक कार अभी गुजर रही है। भिंडी आत्मविश्वास से उसकी ओर उड़ती है और अंतिम क्षण में गोता लगाता है और टकराव से बचता है। मक्खियाँ सीधे हेडलाइट से टकराती हैं और स्थिर होकर ज़मीन पर गिर जाती हैं। भिंडी उस बग में लौट आती है जिसे मक्खियों ने चोट पहुंचाई थी और उसके साथ खुशियों का आदान प्रदान करता है और जल्द लौटने का वादा किया। माचिस की डिब्बी को पकड़कर वह गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त पहाड़ी की ओर बढ़ती है। वह एक विजयी रोना के साथ लाल चींटियों की सेना पर उड़ती है और देरी करती है। मैचों को एंथिल के शीर्ष पर ले जाता है। उसके दोस्त उसे खुश करते हैं। अब चींटियाँ माचिस की तीली से हाथ जोड़कर सारे पटाखे जलाती हैं। वे घूमते हैं, ज़मीन पर गिरते हैं और फट जाते हैं। उनके विस्फोट चींटी के जहर के टैंक को प्रज्वलित करते हैं। लाल चींटियों को दयनीय रूप से चीखते हुए युद्ध के मैदान से भागने के लिए मजबूर किया जाता है। लाल चींटियाँ हार जाती हैं, लेकिन एंथिल के चारों ओर एक वास्तविक आग लग जाती है। काली चींटियाँ और भिंडी मुख्य हॉल में छिप जाती हैं। अचानक उन्हें एक अजीब सी आवाज़ सुनाई देती है। एक विमान एंथिल के ऊपर से उड़ता है और आग को फोन से भर देता है। आग रुक जाती है लेकिन झाग एंथिल को खा जाता है। बची हुई चींटियाँ और भिंडी मलबे के नीचे से निकलकर चुपचाप चारों ओर देखती हैं। कुछ समय बीत जाता है। भिंडी बड़ी हो गई है और अपने दोस्त के पास लौट आई है।
जिसे वह मक्खियों से बचाना चाहती है। उनके पाँच बच्चे हैं जो पहले ही उड़ना सीख चुके हैं। लेडीबग परिवार घास के मैदान में उड़ता है और शांति का आनंद लेता है। मेहनती काली चींटियाँ सफलतापूर्वक अपने एंथिल का पुनर्निर्माण कर रही हैं। भिंडी अपनी चींटी की सहेली को नहीं भूली है। वे एक सुरम्य स्थान पर मिलते हैं और एक साथ सूर्यास्त का आनंद लेते हैं।